Hello friends, welcome back to English with Asha ma'am. आज फिर से आपके लिए एक इंटरेस्टिंग स्टोरी लेकर आई हूँ और इसका टाइटल है a father's letter to his son, एक पिता की चिट्ठी। यहाँ पे जो अपोस्ट्रोफी लगा हुआ है ऊपर, उसका मतलब होता है पोजेशन बताना, अधिकार बताना कि पिता की चिट्ठी टू his son, अपने बेटे के नाम। तो आइए पढ़ते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग है, आपको अच्छी लगेगी। In a city a boy lived with his parents. एक शहर में, इन अ सिटी शहर में, अ बॉय लिव्ड, लिव का पास्ट टेंस है लिव्ड, एक लड़का रहता था, विद his parents अपने माता पिता के साथ। तो सिंपल पास्ट में है ये वाला सेंटेंस, उसमें वर्ब की सेकेंड फॉर्म लगती है, रहता था। His grandparents used to live far away in another city. His personal pronoun है जो लड़के के लिए यूज्ड है कि उसके जो दादा दादी थे, grandparents, used to live रहा करते थे, फार अवे बहुत दूर, इन अनदर सिटी किसी दूसरे शहर में। The parents would take their son to his grandparents house during summer holidays every year. The parents, तो जो माता पिता थे, वुड टेक their son अपने बेटे को ले जाया करते थे, वुड टेक ले जाया करते थे, to his grandparents house उसके दादा दादी के घर में। यहाँ पे ग्रैंड पेरेंट्स जो है वो ऑलरेडी प्लूरल है, जिसमें कि दादा और दादी दोनों को मिला के हमने लिखा ग्रैंड पेरेंट्स। ठीक है, तो एस से खत्म हो रहा है ये वाला वर्ड, इसलिए हमने अपोस्ट्रोफी के बाद सिर्फ ये कॉमा ऊपर अपोस्ट्रोफी लगा के छोड़ दिया। तो हमने दोबारा से एस नहीं लिखा, ग्रैंड पेरेंट्स नहीं लिखा, ग्रैंड पेरेंट्स। ये भी एक तरीका है अपोस्ट्रोफी लगाने का, लेकिन ये बता तो रहा है पोजेशन, अधिकार बता रहा है कि उनके जो दादा दादी का घर था। ठीक है, तो अपोस्ट्रोफी क्या बताता है? पोजेशन बताता है, अधिकार बताता है। तो पेरेंट्स माता पिता उसको अपने बेटे को ले जाया करते थे उसके दादा दादी के घर में समर हॉलीडेज मतलब गर्मी की छुट्टियों के टाइम पर, के दौरान, ड्यूरिंग के दौरान, एवरी ईयर हर एक वर्ष, हर साल। They would stay there for 15 to 20 days and then return. तो they would stay there, वो जो माता पिता और बच्चा ये लोग थे वो रहा करते थे, वुड स्टे there रहा करते थे 15-20 दिनों के लिए, एंड then return और फिर वापस आ जाया करते थे। The boy always loved visiting there, जो लड़का था ऑलवेज हमेशा, लव्ड उसको अच्छा लगता था। सेकेंड फॉर्म में है वर्ब लव्ड, विजिटिंग there वहां जाके रहना अच्छा लगता था। ये भी जो है सिंपल पास्ट में है, पास्ट इंडेफिनिट भी कहते हैं उस टेंस को। This continued every year, और ये लगातार चलता रहा हर साल। कंटिन्यूड जारी रहा, एवरी ईयर हर वर्ष। ये भी सिंपल पास्ट में है सेंटेंस।
With time the boy grew up. With time समय के साथ, ग्रू, ग्रो का पास्ट टेंस हो गया, ग्रो बढ़ना और ग्रू बढ़ा या बड़ा हुआ, यहाँ पे तो बड़ा हुआ है इसका मीनिंग। समय के साथ लड़का बड़ा हुआ, grew up. One day the boy, the young boy said to his parents, तो एक दिन युवा लड़के ने सेड कहा अपने माता पिता को। अब उसने जो कहा है, देखिए अभी तक जो हम सेंटेंस पढ़ रहे हैं वो तो हम सिंपल पास्ट में पढ़ रहे हैं, क्योंकि स्टोरी जो है पास्ट टेंस में लिखी जाती है ज्यादातर। यहाँ पे जो इन्वर्टेड कॉमर्स के अंदर है वो डायरेक्ट स्पीच है और ये वो कह रहा है, अपना डायलॉग बता रहा है, तो ये प्रेजेंट टेंस में हो सकती है। Now I am big, अब मैं बड़ा हो गया हूँ। I can go to my grandparents house alone. I can go, मैं जा सकता हूँ अपने दादा दादी के घर, अलोन अकेला। Is it okay if I go on my own? So ये इंटेरोगेटिव सेंटेंस है, जहां भी क्वेश्चन मार्क से फिनिश होता है सेंटेंस वो इंटेरोगेटिव सेंटेंस है, प्रश्न पूछ रहा है। Is it okay, क्या ये ठीक रहेगा? इफ अगर, I go on my own means खुद से, अपने आप अगर अकेला चले जाऊं क्या ये ठीक है? Please let me go by myself, please कृपया करके, let me गो मुझे जाने दीजिए, बाय my self खुद से, अकेले जाने दीजिए मुझे। और इन्वर्टेड कॉमास खत्म हो गए, तो ये उसने स्पीच बोली अपने पेरेंट्स से। His parents refused at first, refuse मतलब मना करना, पास्ट टेंस में है ये, रिफ्यूज्ड मना किया, उसके माता पिता ने मना किया एट फर्स्ट पहले तो। But when the boy insisted, but means लेकिन, व्हेन जब, उस लड़के ने इंसिस्ट किया, इंसिस्ट मतलब आग्रह किया, अपनी बात पर अड़ा रहा, बोलता रहा, जिद करता रहा। When the boy insisted, तो जब वो आग्रह करता रहा, फाइनली आखिरकार, they agreed, तो वो सहमत हो गए, दोनों के दोनों सहमत हो गए। ये वाला सेंटेंस भी सिंपल पास्ट में ही है, पास्ट इंडेफिनिट में। His parents were worried about his safety, तो उसके जो माता पिता थे, वर पेरेंट्स के लिए ये प्लूरल वर्ब यूज किया गया है, उसके जो माता पिता है, माता पिता वो थे वरिड चिंतित, अबाउट his safety उसकी सुरक्षा को लेकर, क्योंकि पहली बार अकेला ट्रेवल कर रहा है तो वो दोनों चिंतित हैं। So they taught him everything he needed to know, इसलिए टीच का पास्ट टेंस हो गया टॉट, उन्होंने उसको सिखाया, एवरीथिंग सब कुछ, ही नीडेड टू नो जिसकी उसको जानने की जरूरत थी, नीडेड मतलब चाहिए था जो उसको जानना, अबाउट ट्रैवलिंग यात्रा करने के टाइम क्या क्या चीजें जरूरी होती हैं याद रखना, तो ट्रैवलिंग अलोन और वो भी अकेले यात्रा करते समय उसको क्या क्या चीजों का ध्यान रखना चाहिए, ये उसके पेरेंट्स ने उसको सब कुछ बताया, सिखाया।
The boy wanted to enjoy his stay with his grandparents. तो जो लड़का था वो चाहता था एंजॉय करना, आनंद उठाना अपने रहने का। स्टे मीन्स वहां रहना अपने दादा दादी के साथ, इसमें वो एंजॉय करना चाहता था, आनंद उठाना चाहता था। He wanted to take some of his stuff, और वांटेड मतलब चाहता था ले जाना कुछ अपना सामान। यहाँ पे स्टफ है कि खुद का अपना सामान, ताकि वो वहां पे बोर भी ना हो, एंजॉय करे। He asked his mother, उसने अपनी माँ से पूछा, फिर से इन्वर्टेड कॉमास में है, mum this is summer, I would like to take my swimming goggles and swimming suit. तो अपनी माँ से पूछ रहा है कि अभी गर्मियों का टाइम है, this is summer, तो गर्मियां हैं, I would like to take, मैं लेके जाना चाहता हूँ my swimming goggles. तो स्विमिंग तैरते समय जो गॉगल्स पहनते हैं, आंखों में चश्मे पहनते हैं स्विमिंग वाले, वो ले जाना चाहता हूँ। एंड स्विमिंग सूट, और स्विम करते टाइम जो ड्रेस पहनी जाती है उसको स्विम सूट कहते हैं, वो भी मैं ले जाना चाहता हूँ। May I take them please, तो रिक्वेस्ट कर रहा है क्या मैं इनको ले जा सकता हूँ प्लीज। फिर से क्वेश्चन मार्क है, साइन ऑफ इंटेरोगेशन है, प्रश्न पूछा है उसने कि क्या मैं इनको ले जा सकता हूँ please. The mother said okay but always go swimming with your grandparents. तो माँ हाँ तो बोल देती है, लेकिन बोलती है कि हमेशा जब तुम तैरने के लिए जाओ तो अपने दादा दादी के साथ ही जाना। Go swimming with your grandparents. He said don't worry mum. तो अपनी माँ को बोलता है कि चिंता मत करो mummy. He loved his grandparents a lot. तो लड़का अपने दादा दादी को बहुत प्यार करता था। अ लॉट मीन्स बहुत प्यार करता था। He wanted to take some gifts for them. Wanted to चाहता था, टेक लेके जाना, सम गिफ्ट्स कुछ तोहफे उनके लिए, फॉर देम उनके लिए। एंड सेड, तो तब उसने अपनी माँ से कहा, would it be all right if I took sunglasses and mufflers for them. क्या ये ठीक रहेगा? Would it be all right, क्या ये ठीक रहेगा? इफ अगर, आई टुक सन ग्लासेस अगर मैं धूप के चश्मे ले जाता हूँ, एंड मफलर्स। अब मफलर जो होता है वो गले में एक डालने का कपड़ा होता है, तो धूप से बच सकते हैं उससे। सर्दियों में भी हम वूलन वाले मफलर यूज करते हैं और गर्मियों में हम कॉटन के मफलर्स यूज कर सकते हैं। तो कहता है कि क्या ठीक रहेगा कि मैं अगर धूप के चश्मे ले जाऊं और कुछ मफलर्स ले जाऊं उनके लिए? क्वेश्चन मार्क है, फिर से प्रश्न पूछ रहा है। She smiled and said that it was a good idea. तो उसकी माँ मुस्कुराती है और कहती है हाँ ये तो बड़ा अच्छा आइडिया है, अच्छा विचार है जो तुम्हारे मन में आया है।
The day came when the boy was to leave for his grandparents house alone. वो दिन भी आया, कम का पास्ट टेंस हो गया केम, वह दिन भी आया, व्हेन जब, the boy was to leave जब उस बच्चे को जाना था, वॉज टू लीव मीन्स जाना था अपने दादा दादी के घर में और वो भी अकेले, for his grandparents house alone. यहाँ अपॉस्ट्रोफी लगाए तो दादा दादी के घर और वो भी अकेले। His parents came with the boy to see him off. तो उसके माता पिता केम आए अपने बेटे के साथ, टू सी हिम ऑफ। तो ये जो फ्रेज है टू सी ऑफ, इसका मतलब होता है कि किसी को बाय बाय बोलने के लिए कहीं जाना, छोड़ने के लिए कहीं जाना, तो उसको सी ऑफ करने के लिए माता पिता भी आए और वो ट्रेन से जा रहा है अपने दादा दादी के घर, तो वो रेलवे स्टेशन तक आए हैं। When the boy was comfortably settled in his berth in the train, तो जब वो बच्चा आराम से सेटल हो चुका था, यहाँ पे सेटल्ड का मतलब है कि आराम से बैठ चुका था, कंफर्टेबली आराम से सेटल्ड बैठ चुका था, in his berth in the train. तो बर्थ हो गई वहां पे जो उसकी सीट है, BERTH, ये बर्थ का मतलब होता है जो ट्रेन में सीट होती है, और एक होता है BIRTH, birth means जन्म, ठीक है। तो अपनी ट्रेन की सीट में जब वो आराम से बैठ चुका था या बैठ गया था, कॉमा है, सेंटेंस फिनिश नहीं हुआ है अभी। His parents left, leave का पास्ट टेंस हो गया लेफ्ट, तो उसके माता पिता चले गए वहां से, एंड वेटेड मतलब उसकी डब्बे से नीचे उतर गए, उसका जो कंपार्टमेंट है उससे नीचे चले गए, एंड वेटेड और इंतजार किया, for the train to depart, और प्लेटफॉर्म में खड़े होकर उन्होंने इंतजार किया कि ट्रेन प्रस्थान करे, वहां से चलना शुरू कर दे। डिपार्ट मतलब प्रस्थान करना, वहां से चले जाना। वाइल वेटिंग इंतजार करते हुए, वाइल मतलब किसी काम को करते हुए, तो वेटिंग है यहाँ पे इंतजार करते हुए। The father went to the window and kept talking to his son. पिता जो थे, गो का पास्ट टेंस हो गया वेंट, वो गए विंडो, उस कंपार्टमेंट की विंडो के पास, एंड केप्ट, कीप का पास्ट टेंस हो गया केप्ट, और लगे रहे बातें करने में अपने बेटे के साथ, talking to his son. While talking बातें करते समय, his father handed him an envelope through the window. तो उसके बातें करते वक्त क्या हुआ, उसके पिता ने हैंडेड मतलब उसको दिया, सौंपा, एक एनवेलप मतलब लिफाफा, एक लिफाफा उसके हाथों में रख दिया, थ्रू the window खिड़की से, एंड सेड और कहा, सन, इन्वर्टेड कॉमास में है तो बात कर रहे हैं कि son if you feel afraid और स्केयर्ड ऑन the way, बेटे if you feel अगर तुम महसूस करते हो, अफ्रेड मीन्स डर और स्केयर्ड भी हो गया डर, अगर तुमको डर महसूस करता है होता है, ऑन the way means रास्ते में, क्योंकि लंबी जर्नी है, उसके ग्रैंडफादर और ग्रैंड मदर तो काफी दूर रहते हैं। ऑन the way यात्रा के दौरान, ओपन this, इस एनवेलप को खोल देना, इस लिफाफे को खोल देना, एंड रीड it, और फिर पढ़ भी लेना। It will help you to calm down. तो ये जो है एनवेलप और इसमें जो चिट्ठी है उसमें जो भी लिखा है, will help you, वो आपकी मदद करेगा, टू काम डाउन, आपको शांत करने के लिए और चिंता से मुक्त करने के लिए। अगर आप डर जाओगे तो इसको पढ़ लेना, थोड़े शांत हो जाओगे आप इसको पढ़ने के बाद। The boy kept, keep का पास्ट टेंस हो गया केप्ट, उस लड़के ने रखा, that envelope, वो वाला लिफाफा, सेफली, सुरक्षित तरीके से, इन his pocket, अपनी जेब में, and said good bye to his parents, और उसने अपने माता पिता को बाय बाय कहा। A departure announcement was made. Departure मतलब प्रस्थान, अनाउंसमेंट मीन्स घोषणा, तो प्रस्थान, ट्रेन के प्रस्थान की घोषणा की गई। The boy smiled and told his father. अब बेटा जब ट्रेन चलने लगी तो थोड़ा सा मुस्कुराया और उसने अपने पिता से कहा, टेल का पास्ट टेंस हो गया टोल्ड, अपने पिता से कहा, I remember everything, don't worry, मुझे सब कुछ याद है जो आपने मुझे बताया है, आपने और माँ ने मुझे बताया है, don't worry, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। The train got a signal to depart, और फिर ट्रेन को मिला एक सिग्नल प्रस्थान करने का, टू डिपार्ट प्रस्थान करने का। एट एवरी स्टेशन, तो हर एक स्टेशन में, वेयर the train stop, जब भी ट्रेन जहां जहां रुक रही थी स्टेशंस में, people kept coming and going. People यहाँ पे प्लूरल है, पर्सन का प्लूरल, लोग जो थे, केप्ट कमिंग, वो अंदर भी आए ट्रेन के, कीप का पास्ट टेंस है केप्ट, अंदर आते रहे, एंड गोइंग, और बाहर भी जाते रहे कंपार्टमेंट से। The boy was observing all this, तो जो लड़का था वो ये सब देख रहा था, ऑब्जर्विंग मीन्स बारीकी से ये सब देख रहा था। He saw that everyone was with someone, तो उसने देखा, सी का पास्ट टेंस है सॉ, उसने देखा that everyone, हर कोई है या था, यहाँ पे वॉज है तो हर कोई था, विद समवन, किसी और के साथ, मतलब अकेला कोई ट्रेवल नहीं कर रहा है। And soon started feeling lonely, soon means जल्दी ही, स्टार्टेड महसूस करने लगा, फीलिंग लोनली मीन्स अकेला, और जल्दी ही वो अकेला महसूस करने लगा या शुरू कर दिया, स्टार्टेड है शुरू कर दिया उसने अकेला महसूस करना, क्योंकि सब लोग किसी ना किसी साथी के साथ ट्रेवल कर रहे हैं। एट वन स्टेशन, अब एक स्टेशन में, a big man entered the compartment, एक बहुत बड़ा आदमी एंटर्ड, प्रवेश किया उसने उस डब्बे में, कंपार्टमेंट में। The boy was scared of him, अचानक से बच्चा इतने बड़े आदमी को देखकर स्केयर्ड मतलब डर गया, स्केयर्ड ऑफ, स्केयर्ड के बाद प्रेपोजिशन ऑफ लगती है।
तो वो जो है उसको देखकर डर गया। He tried to sleep but could not, तो उसने कोशिश करी, ट्राइड सोने की, लेकिन वो नहीं सो पाया। Because he kept on thinking of the big man, क्योंकि वो बस सोचता रहा, केप्ट ऑन थिंकिंग सोचता रहा, ऑफ the big man, उस बड़े आदमी के बारे में, तो उसको नींद भी नहीं आ रही थी। पहली बार अकेला ट्रेवल कर रहा है तो डरा भी हुआ है। He got even more scared, अब क्या हुआ, he got वो हो गया, इवन मोर स्केयर्ड और भी ज्यादा डर गया। Then he remembered his father's letter, तब उसको याद आया, रिमेम्बर्ड, ठीक है, पास्ट टेंस में है ये कि उसको याद आया अपने पिता का वो जो एनवेलप दिया था उन्होंने, लिफाफा। He put his hand into his pocket, तो उसने अपना हाथ जो है अपनी जेब में डाला, ओपन the envelope, लिफाफे को खोला, एंड रेड the letter. और रीड का पास्ट टेंस हो गया रेड, स्पेलिंग यही रहती है READ, लेकिन हम इसको बोलते हैं रेड पास्ट टेंस वाले को। तो उसने पढ़ा अपने पिता का letter. His father had written, तो उसके पिता ने लिखा था। हैड के साथ वर्ब थर्ड फॉर्म लगी है, पास्ट परफेक्ट में है ये, कि उसके पिता ने लिखा था। Don't be afraid, inverted commas में है, तो ये बोलना जो चाहते थे वो उन्होंने इन्वर्टेड कॉमास में लिखा था कि don't be afraid, डरना मत। I am here with you on this train, मैं तुम्हारे साथ हूं यहाँ इसी ट्रेन में। In the adjacent compartment, adjacent का मतलब होता है कि बगल वाले, साथ वाले, कंपार्टमेंट डब्बे में। तो आप डरना मत क्योंकि मैं भी इसी ट्रेन में ट्रेवल कर रहा हूँ, यात्रा कर रहा हूँ, बगल वाले डब्बे में हूँ मैं। और इन्वर्टेड कॉमा क्लोज। बस ये एक दो लाइन लिखी हुई थी उस चिट्ठी में। Just after reading that letter, बस ये लेटर, ये चिट्ठी पढ़ने के बाद the boys face, लड़के का फेस, लड़के का चेहरा लिट अप, यहाँ पर है कि वो खिल उठा। अभी तो वो डरा हुआ था, अब जब ये चिट्ठी पढ़ी कि पेरेंट्स, मेरे पिता भी साथ में ही है, साथ वाले डब्बे में है, तो उसका चेहरा खिल उठा। And all the fear vanished, और जितना भी डर था वो भी सारा वैनिश मतलब गायब हो गया, भाग गया। सो फ्रेंड्स, यही थी हमारी शॉर्ट मॉरल स्टोरी, और इसमें कैसे वो लड़के को लास्ट में जो है आश्वासन मिल जाता है कि मेरे पिता भी मेरे साथ है, मैं भी अकेला ट्रैवल नहीं कर रहा हूँ। बस ये सिर्फ पढ़ते ही वो बड़ा खुश हो जाता है। तो I hope आपको ये स्टोरी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में मिलते हैं फ्रेंड्स। कमेंट्स में बताइएगा कैसी लगी story. Thank you for watching.